लो गाइस बेलकम टू आर निव वीडियो तो अभी बज रहे हैं बार रहा है और आज भी वाइस आहीं गर्मी है पिछले तीन चार दिनों से जैसे है मैं आपको दिखाता हूँ एक रैविट कि देख सकते हैं इसके कि कितना गर्मी होगा बाहर में कि यह रहा वो देख दोनों अपना बाइक और चलिए थोड़ा बाहर चलते हैं कि देख सकते हैं कि देख सकते हैं कि कितना गर्मी है गाओं का माजा है ना जो अलग है वो वही समाज सकते हैं जो गाओं से भी लौंग करता हैं हर सीजन में अलग-अलग आपको फसले दिखाई देने को मिलेंगे कुछी दिनों के बाद फिर धान का खेती होगा और सारे लोग उसमें बैस्त रहेंगे में कितना ही गर्मी क्यों न रहें लेकिन लोग घर में नहीं रहेंगे यह गाओं की खास बात है लोग हमेशा कुछ न कुछ करते ही रहेंगे बाहर में इतने के अर्मी में तो बाहर निखानने का मन ही नहीं नहीं पाते हैं पिछले वाले वीडियो में आप लोगों का रिस्पॉंस काफी अच्छा रहा तो इसके लिए सभी को थाइंक्यू आप प्यार और सपोर्ट करते रहें और इस यूटूब फैमली को और बढ़ा करें आने वाले वीडियो में आप सभी को इंटोड़क्शन वीडियो भी देखने को मिलेगा और क्यूएने वीडियो भी मिलेगा देखने के लिए कि वेने वीडियो भी करेंगे हम लोग और सभी लोग अपने में ब्यास्त है तो यह न लएनी है अभी हम घूमने आए हैं अपने खेत और हम आपको आज दिखाएंगे कि कैसे हमारे हम मूँ की खेती होता है जो कि गेहूं के फैसल कटने के बाद इसका खेती होता है देख सकते हैं आपकी कैसे इधर मूंग लगा हुआ है जिसमें अभी फर भी लगा हुआ और जो पक गया है कुछ दिन में इसको तोड़ा जाएगा और इसी से मूंग में से दाल निकाला जाता है आप देख सकते हैं कि इसमें कितना फर लगा हुआ है जो कि ऐसा होता है और सारे खेत में मूंग लगा हुआ है दूर दूर तक इसका बीच ऐसा होता है दाल मूंग का इसी से दाल निकलता है इधर जितना भी खेत है उसमें सारे में मूंग लगा हुआ है और बाके में नहीं लगा हुआ है देख सकते हैं जितना आपको ग्रीन दिखाए दे रहा हुआ है उसमें मूंग लगा हुआ है हो गया हसाम और हम लोग जा रहे हैं अब ही मार्केट कुछ काम है तो आप लोग वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इस यूटूब फैमली को बड़ा करें आने वाले वीडियोज काफी इंट्रेस्टिंग होगा आने वाले वीडियोज करें